Good evening friends, fluid mechanics के कॉन्सेप्चुअल लेक्चर फर्स्ट में आपका स्वागत है। हम थोड़ा सा अलग तरीके से पढ़ाएंगे, क्योंकि समय कम बचा है तो वो टॉपिक हम कवर करेंगे जो topic exam point of view से आप मोस्टली जनरली इग्नोर कर जाते हैं, जिसको ये मान के चलते हैं या तो इससे क्वेश्चन नहीं आएगा या तो आएगा तो हम कर ही लेंगे। तो कुछ कॉन्सेप्ट पहले बताएंगे फिर क्वेश्चन पे चलेंगे, ताकि बार बार कॉन्सेप्ट रिपीट ना करना पड़े, जो कि कॉन्सेप्ट आपको आने ही चाहिए। ये flow through open channel fluid mechanics के भीतर का एक टॉपिक है, यूनिट है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चन लगवा रहे हैं। अगर आप कहेंगे तो उसके आगे भी ये कॉन्सेप्चुअल लेक्चर जारी रखेंगे। मेजर लॉसेज जो होते हैं वो किस वजह से होते हैं? Due to viscous resistance through the wall and head loss due to friction is given by. ये मेजर लॉस के लिए फार्मूला होता है F L V square upon two G D. अब यहाँ पे वी बराबर क्यू अपॉन ए रखेंगे और ए बराबर pi by four D square रखेंगे। पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर रखेंगे, सारा सिंप्लीफाई करेंगे तब जाकर ये फार्मूला कन्वर्ट हो जाता है F L Q square upon twelve point one D की पावर फाइव। जिन लोगों को ये लगता हो ये ट्वेल्व पॉइंट वन कहाँ से आया है, वो लोग इस तरीके से कन्वर्ट कर लें, पाई की वैल्यू रख लें तो आपको पता चल जाएगा कि ये ट्वेल्व पॉइंट वन कहाँ से आया और जी की भी वैल्यू रख लें। ये बात हो गई मेजर लॉस की और इस फॉर्मूले की कि F L Q square upon twelve point one D की पावर फाइव कैसे आया। कभी भी अगर एच एफ को डी से कोरिलेट करके किया जाए तो कभी आप ये मत कहिएगा कि एच एफ जो है, एच एफ जो है वो रेसिप्रोकल है वन अपॉन डी का। एक्चुअली में यहाँ पे वी भी डी पे डिपेंड है। हमेशा एच एफ जो होगा वो रेसिप्रोकल होगा वन अपॉन डी की पावर फाइव। एक कॉन्सेप्ट मिस्टेक जो आप जनरली कर जाते हैं कि formula F L V square upon two G D है तो H F is directly proportional to one by D. No, V is also dependent upon D, that's why H F will be proportional to one upon D की पावर फाइव। इस पर प्रश्न आते हैं, ये बात हो गई, ठीक है। अब आगे देखते हैं minor losses. These losses are due to change in momentum of the fluid. पूछ सकता है minor losses are caused by. अब ये क्वेश्चन गुप्ता एंड गुप्ता में तो नहीं लिखा होगा, और लिखा भी होगा तो आप उसको रट कर कर रहे हैं तो डिफरेंस है। Minor losses are due to change in momentum of the fluid due to the sudden expansion और कॉन्ट्रेक्शन और change in the shape of the pipe, ये माइनर लॉसेज होते हैं। अब सीरीज के कनेक्शन में पाइप डिस्चार्ज कैसे वेरी करता है और क्या होता है सीरीज के कनेक्शन में, क्या होता है पैरेलल के कनेक्शन में, रटना नहीं है, प्रैक्टिकली समझ लेना है। अगर कोई भी पाइप से फ्लो सपोज सौ लीटर पर मिनट निकल रहा है और ये अगर दो पाइप्स में बट जाएगा तो वो पूरा सौ सौ तो नहीं जाएगा, चूंकि टोटल अमाउंट तो सौ है, तो इधर थर्टी जा सकता है, इधर सेवेंटी जा सकता है, इधर फिफ्टी जा सकता है, इधर फोर्टी जा सक सिक्सटी जा सिक्सटी जाएगा तो इधर फोर्टी जाएगा, फिफ्टी फिफ्टी दोनों में जाएगा। अब कहते हो ये कैसे पता चले, इसी के लिए कंटिन्यूटी इक्वेशन बनी है, A one V one A two V two.
ए वन क्या है, वही जो दो पाइप आपने निकाले हैं उनके एरिया हैं ए वन ए टू, और वी वन वी टू क्या है, उसी एरिया के हिसाब से स्पीड कन्वर्ट होगी। तो कंजर्वेशन ऑफ मास से आप ये निकाल सकते हैं, rho rho one A one V one बराबर rho two A two V two होता है, चूंकि rho one rho two rho two समान हो जाएंगे, सेम फ्लड बह रहा है तो ए वन वी वन बराबर ए टू वी टू। ये कंटिन्यूटी इक्वेशन के प्रूफ वाला पॉइंट हम आपको समझा रहे हैं, दैट्स वाई कि आप समझ सकें कि ऐसा पैरेलल में क्यों होता है। पैरेलल में क्यू बराबर Q one plus Q two logical है, उसको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस केस में इक्विवेलेंट हेड तो भाई हर पाइप का सेम ही रहेगा, तो इस वजह से हेड सेम रहता है, क्यू जुड़ जाता है। जबकि सीरीज के कनेक्शन में जो इससे जाएगा वही अगले वाले से जाएगा, वही अगले वाले से जाएगा, वही अगले वाले से जाएगा, यहाँ पे डाइवर्जेंस नहीं हो रहे हैं, तो क्यू जो रहता है वो सेम रहता है और हेड जुड़ता चला जाता है, इसलिए इसमें हेड जुड़ता है। ये डिफरेंस को प्रैक्टिकली समझिए इसको, इसमें ये नहीं कि मैं भूल गया, मैंने वहाँ पे पैरेलल में ये लगा दिया, भूल ही नहीं सकते हैं आप। लॉजिकल लेवल पे देखिए, one pipe is converted into two other pipes, all the flow is converted into other pipes, that's why Q will be Q1 plus Q2 type, and it is only possible in parallel, not in series. So concept will be clear, I am considering that. Let's move further. जो वाटर हैमर होता है वो क्लोज्ड पाइप जो होता है उसमें प्रेशर क्रिएट होता है। अचानक से आपने पानी को बंद कर दिया, अचानक से आपने पानी को खोल दिया, या उसको जो खोलने वाला है वही फेल हो गया, तो ऐसी कंडीशन में वाटर हैमर जो क्रिएट होता है उसकी वजह से प्रेशर राइज होता है। इस इंसिडेंट को वाटर हैमर कहते हैं। तो ये डिपेंड किस पे करता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो velocity of the flow of water पे डिपेंड करता है, लेंथ ऑफ पाइप पे डिपेंड करता है, time is taken to close the valve, एकदम से बंद करेंगे तो प्रेशर ज़्यादा पड़ेगा, धीरे धीरे बंद करेंगे तो प्रेशर कम पड़ेगा। Elastic properties of the material of the pipe पे पड़ता है, ये स्टार लगा दे रहे हैं, इससे संबंधित करके प्रश्न पूछा जा सकता है, उसको समझाएंगे कि कैसे आएगा। तो following cases of water hammer will be considered. आपने धीरे धीरे वाल्व को बंद किया है, ग्रेजुअल क्लोजर हो जाएगा। सडन क्लोजर ऑफ वाल्व होगा अगर पाइप रिजिड है और पाइप फ्लेक्सिबल है, पाइप इलास्टिक है, ये तीन कंडीशन है, एक कंडीशन उन्होंने नहीं दी है। तो पाइप इलास्टिक है तब sudden closure, sudden closure pipe rigid है तब, और gradual closure of the valve, ये तीन कंडीशन आती हैं। इनको पता कैसे करें कि ये ग्रेजुअल क्लोजर है कि सडन क्लोजर है, तो उसके लिए एक कॉन्सेप्ट होता है। कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप क्या करें कि जो time required pressure wave travel करती है valve to the reservoir and back to the valve, वो टाइम सिंपली मीटर पर सेकेंड होता है। एल अपॉन सी क्या होगा, length of pipe upon speed of pressure wave. यही गई और वापस आई, ये total duration L by C, वापस आई एल बाई सी, टोटल का two L by C time हो जाता है।
और इस टाइम के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में, इस टाइम के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में हम ये डिसाइड करते हैं कि ये जो वाल्व टाइम ऑफ क्लोजर है ये कंसीडर्ड ग्रेजुअल किया जाना चाहिए या सडन किया जाना चाहिए। तो वही जो टू एल बाई सी हमने कैलकुलेट किया उसी को हम क्रिटिकल टाइम के हिसाब से जो टीसी होता है उससे कंपेयर करते हैं जो आपको दे रखा होगा। अगर उससे वो कम है तो क्लोजर ग्रेजुअल होगा। जैसे चार दशमलव पाँच टी सी दे रखा है और टी आपका कैलकुलेट करके चार आ गया, तो ये क्लोजर ग्रेजुअल होगा। ये पूछा जाता है, आपको वैल्यू दे दी, आपने टी की वैल्यू निकाली, क्रिटिकल टाइम अलग से दे दिया, आपने वैल्यू निकाली, आपने देखा चार आया, वो साढ़े चार दिया था, तो ग्रेजुअल होगा। अगर ये वैल्यू साढ़े चार या साढ़े चार से ज़्यादा आती है, ग्रेटर देन और इक्वल टू, तो वो क्लोजर सडन कंसीडर किया जाएगा। आप वाटर हैमर के प्रति नज़रिया कोई हाइपोथेटिकल न रखिए। जैसे ये क्लोज्ड वाल्व है, ओपन किया, अचानक से सडन क्लोजिंग की, तो इस तरीके से पानी जो होता है अंदर सफ़र करता है और उस सफरिंग में प्रेशर क्रिएट होता है, that is called water hammer. अब उसी में सडन क्लोजर है, ओपन क्लोजर है, तो उसको पिक्चराइजेशन से हमने शो कर दिया। अच्छा, अगर सडन क्लोजर है तो दो तरीके के पाइप होंगे, रिजिड पाइप होगा या इलास्टिक पाइप होगा। अब रिजिड पाइप होगा तो प्रेशर कितना होगा, इलास्टिक पाइप होगा तो प्रेशर कितना होगा। इस पर ई एस में, गेट में और ए ई में खूब क्वेश्चन आए हैं, तो ये दो फार्मूले या तो रट लीजिए और या इनका प्रोसीजर देख लीजिए। रिजिड पाइप होगा तो P बराबर V under root K rho होगा, और अगर इलास्टिक पाइप होगा तो P बराबर V rho upon one upon K plus D upon E T होगा। E यहाँ पे उसी इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी को डिनोट कर रहा है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, ठीक है। और नॉर्मली क्या है, change in pressure P by rho g होता है, उसी को यहाँ कन्वर्ट किया है, उठा के वैल्यू रखी गई है। नो डाउट आपको क्लियर होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं। आगे है minor head losses. Minor head losses क्या होता है, अगर एंट्री पे हेड लॉस है तो 0.5 V one square upon two G होगा, ड्यू टू एक्सपेंशन है तो V one minus V two square upon two G होगा। अब इसी को ए वन और ए टू में लिखना है तो ए वन we one बराबर ए टू we to से यहाँ से V one upon V two की वैल्यू निकाल लीजिए, यहाँ पे we to square बाहर कर लीजिए, उठा के रख दीजिए, तो ए वन ए टू में फार्मूला आ जाएगा। एग्जिट पे हेड लॉस दो तीन बार पूछा गया है और आप लोग मोस्टली एंट्री वाला याद रखते हैं तो गलत हो जाता है। एग्जिट पे हेड लॉस पूछा जाएगा तो वो V square upon two G होता है। हेड लॉस बेंड्स की वजह से भी पूछा जाता है, हेड लॉस बेंड्स की वजह से भी पूछा जाता है, तो ऐसी कंडीशन में कितना रखेंगे, हेड लॉस बेंड्स की वजह से K V square upon two G होता है। अगर 90 डिग्री पर बेंडिंग है आपकी, परपेंडिकुलर बेंडिंग है, तो के की वैल्यू 1.2 और अगर 45 डिग्री पे है तो 0.4। एक बार पूछा गया था कि what is the ratio of law head loss due to bends, With respect to the angle 90 degree and 45 degree. तो आपको इस वैल्यू से नहीं, सीधे K one upon K two आएगा, चूंकि V square upon two G cut जाएगा, K one upon K two one point two upon zero point four हो जाएगा, तो इसका रेशियो तीन आ जाएगा। अब आपको फार्मूला ही नहीं पता है, के की वैल्यू ही नहीं पता, तो क्या लगाएंगे आप। खैर, अब हम जो चीज़ बताने जा रहे हैं उसमें एक प्रश्न इस बार के UPPSC AE के लिए छिपा हुआ है। अभी आपके ऊपर है कि उसको आप कितना अच्छे से समझ पाते हैं। ये जो चार्ट आपको दिख रहा है, इसके बाद क्वेश्चन शुरू होने वाले हैं जिनके, जिनमें गेट ईएस के क्वेश्चन है और बहुत क्रिएटिव क्वेश्चन है, कोई भी हल्का फुल्का क्वेश्चन नहीं है। वो ये वो क्वेश्चन है जो कंपटीशन में धार देते हैं कि आप आगे जाएंगे या पीछे जाएंगे। ये लीड करने और लैग करने वाली लेक्चर है एक तरीके से। देखिए, ये तीन फ्लो कंडीशन है, flow in pipe, flow between parallel plates, flow in wide rectangular open channels. अगर फ्लो इन पाइप है 2000 से वैल्यू कम है रेनॉल्ड नंबर की, जिसको R E rho V D upon mu formula बोलते हैं, या वी डी अपॉन न्यू सिर्फ बोलते हैं। एक काइनेमेटिक Viscosity होती है, एक डायनेमिक Viscosity होती है, ठीक है। वो म्यू बाई रो वैल्यू उठा के रख देते हैं तो ये हो जाता है। खैर, रेनॉल्ड नंबर 2000 से कम है तो laminar है, 2 से 4 है तो ट्रांजिशन है, 4 से ज़्यादा है तो turbulent है, मोस्टली ये रटा रहता है। यही बात अगर flow in wide open channels है तो 500 से कम है तो laminar है, 500 से 1000 है ट्रांजिशन है, 1000 से ज़्यादा है तो turbulent है, ये भी रटा रहता है। अगर यही फ्लो बिटवीन पैरेलल प्लेट्स है, 1000 से कम है तो laminar है, 1000 से 2000 है तो ट्रांजिशन है, 2000 से ज़्यादा है तो turbulent है। इस बात को आप बिल्कुल सांचा बना लीजिए कि इसमें कहीं कोई गलती नहीं करनी है। फ्लो इन पाइप में ये वाला नहीं लगा देना है और इस वाले में फ्लो इन पाइप नहीं समझ लेना है, ये कोई मिस्टेक नहीं करनी। खैर, let's move to the question. अब आप देखते हैं क्वेश्चन कैसे है। पहला प्रश्न है, single pipe of length L and diameter D is to be replaced by four parallel pipes. एक सिंगल पाइप है, उसको चार पैरेलल पाइप से रिप्लेस किया गया है, चार पैरेलल पाइप से रिप्लेस किया, okay. But of diameter D, ये कैपिटल डी का है, ये स्मॉल डी की है, इतनी बात समझ में आ गई। Each to convey the same total discharge under the head head loss, what is magnitude of D, what is magnitude of D, ये उसने पूछा है। अब ध्यान से सुनिएगा, अगर हम सीधे फार्मूला लगाएं, सीधे फार्मूला लगाएं तो सीधे फार्मूला भी लगा देंगे और दूसरे तरीके से भी लगा देंगे। देखिए क्या करते हैं, एक सेकेंड रुकिए, थोड़ा सा हल्का कर लेते हैं इसको। सीधे फार्मूला अगर आप लगाएं तो सीधे फार्मूला होता है जो डी की वैल्यू होती है वो होता है जो बड़ी डायमीटर है अपॉन जितने नंबर ऑफ पाइप्स हैं उसकी पावर टू बाई फाइव, तो आंसर हो जाएगा डी बटे चार की पावर टू बाई फाइव। अब आप कहें नहीं हमें इसका source बताइए, तो source कुछ नहीं है, source सिंपल सा है कि जो हेड लॉस होता है पैरेलल में वो बराबर होता है, तो एच एफ बराबर क्या हो जाएगा, अभी आपने पढ़ा है L V square upon F L V square upon two D G पढ़ा है। इसमें जो हमने कहा था ये डी जो है ये वी पे भी डिपेंडेंट होता है, तो हमने दूसरा क्या पढ़ा है, F L Q square upon twelve point one D की पावर फाइव।
अब जब इधर लगाएंगे तो यहाँ पे क्या होगा, चार पैरेलल पाइप्स हैं, सेम लेंथ है, सब कुछ है, तो वहाँ पे क्यू कितना हो जाएगा, क्यू बटता है और इक्वली डिवाइड होगा तो कितना हो जाएगा, क्यू बाई फोर। तो F L Q by four का होल स्क्वायर और बटे ट्वेल्व पॉइंट वन छोटे डी की पावर फाइव। जब इसको भी सॉल्व करेंगे तो घूम फिर के यही आंसर आपको मिलेगा। हमने डायरेक्टली एक फार्मूले के फॉर्मेट में बता दिया, उस तरीके से भी कर लीजिए, आपको कुछ नहीं करना है, हेड लॉस इक्विवेलेंट करना है due to the large pipe and due to the one single pipe that is having discharge one by number of pipes. Q by four हो जाएगा। अगर यहाँ दस पाइप होते तो क्यू बाई टेन हो जाता, चूंकि बाकी चीज़ें सब सिमिलरिटी में हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए ये प्रश्न बिल्कुल हूबहू ऐसा ही प्रश्न आया था। सोलह V square upon two G की जगह पाँच V square upon two B two G था, जो पॉलिटेक्निक में आया था। माइनर लॉसेज पंद्रह सेंटीमीटर डायमीटर पाइपलाइन में सोलह V square upon two G तक है। What is the equivalent length of a pipeline same diameter with Darcy G F बराबर दिस कंडीशन। कुछ नहीं करना है, F L V square upon two D G बराबर सोलह V square upon two G. V square upon two G, V square upon two G cut जाएगा। एफ एल अपॉन डी कितना आ गया, सोलह। एफ एल अपॉन डी आ गया सोलह, तो एल कितना आ गया, सोलह डी बटे एफ। एल कितना आ गया, सोलह डी बटे एफ। अब यहां से ध्यान से देखिए, अगर ये format V square upon two G में क्वेश्चन में दिया है तो यहाँ पे जो लेंथ आती है वो डी अपॉन एफ के फॉर्मेट में आती है, आगे वही रहता है। तो आप याद कर लीजिए कि अगर डायरेक्टली इसमें फार्मूला बनाया जाए तो ये एल बराबर के डी अपॉन एफ बना सकते हैं। के क्या होता है, V square upon two G के आगे वाला, तो यहाँ सोलह डी अपॉन एफ हो गया। अब वही वैल्यू उठा के रख दो, सोलह डी की वैल्यू कितनी दे रखी है, पंद्रह सेंटीमीटर दे रखी है, पंद्रह सेंटीमीटर, तो ये पॉइंट फाइव हो जाएगी। और एफ कितना दे रखा है, point zero three, point point घट गए, तीन पचपन सोलह पचे अस्सी, क्या आ जाएगा, मीटर। तो इसका correct answer B part. Hope चीज़ें समझ में आ रही हैं, प्रश्न सरल है, कॉन्सेप्ट क्लियर है। लेट्स मूव ऑन, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। In a sample of water a pressure increases of 18 cross 10 to the power 6 pascal caused 1% reduction in its volume. What is the velocity of pressure wave in this water? देखो यहाँ पे बल्क मॉडुलस सीधे आप निकालिए। बल्क मॉडुलस क्या होता है, प्रेशर में जो इंक्रीज है वो अठारह गुणा दस की घात छः है, बटे जो वॉल्यूम में चेंज है वो वन परसेंट है, यानी पॉइंट जीरो वन। इसकी वैल्यू करोगे तो ये नीचे दो हैं तो ये जाकर दस की घात आठ बना देगा, दस की घात छः को जाकर दस की घात आठ बना देगा। ये माइनस में आएगा, दस की घात माइनस दो लिख सकते हैं इसको, ये ऊपर जाएगा दस की घात आठ बना देगा। तो के की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अठारह गुणा दस की घात आठ पास्कल। ठीक, अब वो कह रहा है वेलोसिटी ऑफ प्रेशर वेव बताओ। वेलोसिटी ऑफ प्रेशर वेव क्या होता है, वी बराबर K by rho, under root K by rho. और ये जब आप कैलकुलेट करेंगे, जब आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका जो आंसर आएगा वो तेरह सौ इकतालीस पॉइंट समथिंग आएगा। उठा के वैल्यू रख दो, उठा के वैल्यू रख दो, तो ये आ जाएगा तेरह सौ चालीस metre per second, thirteen forty one point something आएगा। तो आपको बल्क मॉडुलस निकालना आता है, वेलोसिटी ऑफ प्रेशर वेव का फार्मूला पता है, क्वेश्चन खत्म। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, velocity measurements of flow through a rough circular pipe indicate that average velocity is 2.6 metre per second and the central line velocity is 3.17 metre per second. What is the friction factor for the pipeline? ये क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल है, हमने शामिल इसलिए किया है कि इस क्वेश्चन में एक फार्मूला लगता है। अगर आप सर्कुलर वाला मोशन पढ़ेंगे, U max minus V upon V under root F is equal to one point three two, इस फार्मूले का आप यूज करिए, इसमें से एफ निकाल लीजिए, एफ की जो वैल्यू आएगी वो zero point zero two seven आएगी। इस क्वेश्चन पर हम स्टार इसलिए लगा दे रहे हैं, ये क्वेश्चन मेरी निगाह में बहुत इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन के लिए आप जाकर flow through a rough circular pipe के लिए जो जनरल इक्वेशन होती है उसको देख लीजिएगा, उसमें यही फार्मूला लगता है, U max minus V upon V under root F is equal to one point three two plus something होता है, that will become zero in this particular condition. Please have a view in circular pipe flow. Let's move to the next question. Velocity defect in a pipe flow refers to which one of the following? जो वेलोसिटी डिफेक्ट होता है उसका मतलब ये होता है, ये जो वेलोसिटी डिफेक्ट है it means you are talking about U max minus U local. ये डेफिनेशन होती है वेलोसिटी डिफेक्ट की pipe flow में। जो डिफरेंस है मैक्सिमम वेलोसिटी और लोकल वेलोसिटी के बीच को, उसी को velocity defect in pipe flow बोलते हैं। क्वेश्चन is खत्म, अब नहीं बचा इसमें कुछ भी दम। अगला आगे बढ़ते हैं। Pipeline 2000 meter long carries water. Velocity of propagation of pressure wave is 1000 meter per second. If the valve at the downstream end is instantaneously closed at time t बराबर 0, negative water hammer pressure at the valve will last for. जब इसका ग्राफ बनाते हैं तो ग्राफ आपका इस तरीके का आता है, तो ये इतना लास्ट करता है और ये जो होता है that is called two L by C, और ये भी टू एल बाई सी होता है। और ये लास्ट कितना करता है, पहले इतना टाइम कंज्यूम करेगा, फिर ये भी टाइम कंज्यूम करेगा, तो ये total four L by C consume कर लेता है। Don't forget this. इस हिसाब से यहाँ से पहले टू एल बाई सी निकालिए, तो दो गुणा दो हज़ार बटे सी यानी वन हज़ार, ये कट हो गया तो चार आ गया। चार तो नीचे जाएगा, फिर चार नीचे से उतना ही ऊपर आएगा, यानी कितनी देर के लिए रुकेगा, चार से आठ सेकेंड के लिए। So that is the correct answer, that is the correct answer. Let's move to next question. अगला प्रश्न है, what is the condition for maximum transmission of power through a nozzle at the end of a long pipe. Condition ये होती है कि head loss due to friction जो होता है वो वन थर्ड होता है total head at the inlet of nozzle. तो ये इसकी कंडीशन होती है, that you have to remember. This is the standard fact. H F is equal to H by three.
ठीक है, let's move to the next question. अगला प्रश्न है, which one of the following pairs is correctly matched. जो प्रेंटल होती है ये फ्लो थ्रू पाइप्स के लिए होती है, गलत है। Continuity equation law of conservation of mass पे डिपेंड करती है, rho one A one V one बराबर rho two A two V two, ये भी गलत है। मिक्सिंग लेंथ जो होती है turbulent flow के लिए आती है, प्रेंडटल के थ्रू आती है, थ्योरी के थ्रू, ये भी गलत है। Karman vortex streak flow past cylinder, ये सही है। एक ही ऑप्शन बचा है तो अब बचेगा भी क्या, नहीं तो क्वेश्चन की अपनी वैल्यू ही खत्म हो जाएगी। तो ये इसका सही आंसर है। देखिए जो एग्जाम UPPSC AE का है या यूकेपीएससी एई का आने वाला है या फ्यूचर में कोई भी एग्जाम एई पॉलिटेक्निक लेक्चर इस लेवल के आएंगे, उनमें क्वेश्चन एज it is ही आते हैं। अगर आप इस बार के हंड्रेड क्वेश्चन देखिए तो कोई क्वेश्चन नया नहीं था, इसलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। Practice makes a man perfect and concepts creates you a strength and confidence to solve the problem. अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न वही है जो हमने वहां डिस्कस किया था, head loss cause due to sudden expansion क्या होता है। एक्चुअली में ये होता है V one minus V two का whole square upon two G. अब जरा इससे we to common करिए, जब we to common करेंगे तो आएगा V two square upon two G, अंदर क्या आ जाएगा V one minus V two का होल स्क्वायर था तो अंदर वी वन बटे वी टू का होल स्क्वायर, ठीक है, वी वन बटे वी टू का होल स्क्वायर या वी वन बटे वी टू माइनस वन का होल स्क्वायर, ये आएगा। जब वी टू स्क्वायर कॉमन करेंगे तो ये आएगा, इसमें भाग हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, उसका होल स्क्वायर बना रहेगा क्योंकि था तो V one minus V two का। अब अगर इसको खोलिए तो ये आएगा V one minus V two का होल स्क्वायर और ये ये कट जाएंगे तो ये बचेगा। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देख लीजिए, यहाँ पे एक चीज़ देखिए कि इस वाले पोर्शन को ए वन we one बराबर ए टू we to से रिप्लेस करना है। किससे रिप्लेस करना है? ए वन we one बराबर ए टू we to. अगर ए वन we one बराबर ए टू we to से रिप्लेस करो तो वहां से V one upon V two निकालो। ए वन we one बराबर A two V two, A one V one बराबर ए टू we to, यहाँ से V one upon V two निकालो तो A two upon A one आएगा, तो ये वाला हो जाएगा A two upon A one minus one का whole square into V two square upon two G, A two upon A one minus one का whole square into V two square upon two G. और इसमें से माइनस कॉमन कर लो, होल स्क्वायर लगा तो कोई मतलब नहीं, तो one minus A two upon A one का whole square into V two square upon two G. तो करेक्ट आंसर जो आ जाएगा वो सी पार्ट आ जाएगा। इसमें गलती हो जाती है, इसलिए बहुत शालीनता से फार्मूला को वहीं पे अप्लाई करके देखना है, एक बार नहीं दो दो बार देखना है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी बिल्कुल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको लिस्ट वन लिस्ट टू में फार्मूले दिए हुए हैं friction factor के लिए।
जो वैल्यू आपको पता है laminar फ्लो एफ बराबर सिक्सटी फोर अपॉन आर ई, इससे दो ऑप्शन कट जाएंगे, जो भी ऑप्शन उसमें दे रखे होंगे, हमने यहाँ इंक्लूड नहीं किया ऑप्शन, क्वेश्चन को इंक्लूड किया ताकि आपके फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्लियर रहें। इसके बाद रफ turbulent flow के लिए आप वन पॉइंट सेवन फोर मन में याद रखिए, तो आपका कभी गलत नहीं होगा। दो हो गए, अब लगभग ऑप्शन आपको मिल जाएगा। फिर भी अगर नहीं मिलता है तो smooth turbulent flow R E less than ten to the power five के लिए ये वाला फार्मूला याद रखिए। अब एक ही फार्मूला बचा जो जाके smooth turbulent flow R E greater than ten to the power five से मिल जाएगा। इसके अलावा एक प्रश्न और है जो पीडीएफ में वर्जन कुछ ऐसा है जिस वजह से वो आ नहीं पा रहा है। क्वेश्चन है penstock is three hundred metres long, हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, फिर से बोल रहे हैं उस क्वेश्चन को। A penstock is three thousand metres long, pressure wave travels in it with velocity, ये लेंथ दी रखी है, फिर वेलोसिटी दे रखी प्रेशर वेव की, वो है पंद्रह सौ मीटर पर सेकेंड। उसने ये कहा है कि if the turbine gates are closed uniformly and completely in a period of four point five second, TC की वैल्यू फोर पॉइंट फाइव सेकेंड दे रखी है। पूछा क्या है? पूछा है then is it is called, penstock को क्या कहेंगे? Rapid closure, slow closure, sudden closure, uniform closure. तो करना कुछ नहीं है, सिंपल फार्मूला आपको लगाना है, सिंपल फार्मूला आपको लगाना है। ये सी की वैल्यू दे रखी है, यहाँ से वैल्यू निकालिए आप टू एल अपॉन सी की। जब आप टू एल अपॉन सी की वैल्यू निकालेंगे तो तीन हज़ार में दो का गुणा होगा, पंद्रह सौ का भाग होगा, तो टेक्निकली चार आ जाएगा। टीसी आपको कितना दे रखा है? फोर पॉइंट फाइव। क्वेश्चन पिक्चर में नहीं है, लेकिन हमारी आवाज़ से आपको लग रहा होगा कि क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है जैसा मैं बोल रहा हूँ। फोर पॉइंट फाइव मीटर पर फोर पॉइंट फाइव सेकेंड है और फोर सेकेंड आपका आया है, तो जो टी आया है फोर सेकेंड वो टीसी से कम है, और अगर कम है तो ऐसी कंडीशन में ग्रेजुअल या स्लो क्लोजर होगा, ग्रेजुअल या स्लो क्लोजर होगा। तो होपफुली फ्लो थ्रू पाइप्स का आपका कोई क्वेश्चन वहाँ गलत ना हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Thanks for watching.